परिधि भागते हुए हॉस्पिटल पहुँची और भागकर सीधा रिसेप्शन पर गई। मिसेस सुषमा शर्मा! एक सेकंड मैम। रिसेप्शनिस्ट अपने कंप्यूटर पर डिटेल्स चेक करने लगी। थर्ड फ्लोर पर room number 303। Thank you. और वो सीधा थर्ड फ्लोर की तरफ भागी। जैसे ही वो थर्ड फ्लोर पर पहुँची वहीं उसे अक्षत बोर्ड के बाहर टहलता दिख गया। साथ में ऋचा भी खड़ी हुई थी। अक्षत, क्या हुआ मॉम को और कैसे हुआ ये सब?
आपके घर से निकलने के बाद मॉम बहुत गुस्से में थी और बहुत दुखी भी थी। वो अपने कमरे में ऊपर जा रही थी कि तभी उनका बीपी एकदम से शूट अप हो गया और वो सीढ़ियों से नीचे गिर गई, जिस वजह से उनके सर पर चोट आ गई है।
ये कहते कहते अक्षत के आँसू बहने लगे। परिधि भी अपने आंसुओं को रोक नहीं पाई और दोनों एक दूसरे के गले लगकर रोने लगे। पास खड़ी ऋचा उनके पास आई और परिधि के कंधे पर हाथ रखते हुए उसे तसल्ली देने लगी। संभालो खुद को परिधि, सब ठीक हो जाएगा। कैसे ठीक होगा ऋचा? आज सिर्फ मेरी वजह से मेरी मॉम इस हालत में है।
नहीं दीदी, खुद को ब्लेम मत कीजिए, इन सब में आपकी कोई गलती नहीं है। I trust you.
दूर खड़ा कबीर बेबसी से सब कुछ देख रहा था। वो बिना कुछ कहे सीधे अपने केबिन में चला गया। तभी ऋचा ने उसे जाते हुए देख लिया और वो भी उसके पीछे पीछे चली गई। केबिन में कबीर की आँखों के सामने परिधि का दुखी चेहरा घूमने लगा और उसने गुस्से से टेबल पर हाथ मारा। तभी वहाँ ऋचा आ गई।
मैं खुद को बहुत मजबूर महसूस कर रहा हूँ ऋचा। मैं परिधि का दुख बांटना चाहता हूँ, पर पिछली बार की तरह इस बार भी हालातों से मजबूर हूँ। क्यों मेरी ही किस्मत में ये सब कुछ लिखा है? क्या मैं इतना मनहूस हूँ कि जब भी परिधि की जिंदगी में आता हूँ, ना चाहते हुए भी उसके दुख का कारण बन जाता हूँ?
नहीं कबीर, परिधि के दुख का कारण तुम नहीं बल्कि वो राहुल है। आज सुषमा आंटी राहुल की वजह से इस हालत में है।
क्या मतलब?
जब तुम्हारे जाने के बाद मैंने परिधि को फोन किया तब उसका फोन नहीं उठा। मैंने कई बार उसका फोन ट्राई किया पर वो नहीं उठा रही थी। टेंशन में मैंने उसके घर पर फोन कर दिया, जहां अक्षत ने घबराते हुए फोन उठाया और सुषमा आंटी के गिरने और बेहोश होने के बारे में बताया। अकेले होने की वजह से उसे समझ नहीं आया कि वो परिधि को फोन कर ले और ऊपर से सुषमा आंटी की हालत देखकर वो बहुत परेशान था। जल्दी से मैं उसके घर पहुंची, तब तक वो जैसे तैसे करके आंटी को कार में बैठा चुका था। मैं भी उसके साथ हॉस्पिटल आ गई। रास्ते में मैंने परिधि को फोन करके इसके बारे में बताया। हम लोग हॉस्पिटल आ गए और मैंने तुम्हें इन्फॉर्म किया। हॉस्पिटल में मुझे अक्षत ने जो बताया उसे सुनकर मैं हैरान रह गई। कबीर उसकी तरफ सवालिया नजरों से देखने लगा और ऋचा ने उसे राहुल ने वहां आकर जो कुछ किया उसके बारे में कबीर को बताया। कबीर को ये सब सुनकर बहुत गुस्सा आया।
राहुल ने अच्छा नहीं किया। हॉस्पिटल में इतना बड़ा बखेड़ा खड़ा करने के बाद भी उसका मन नहीं भरा।
मुझे तो ये शुरू से पसंद नहीं था। याद नहीं कैसे परिधि के पीछे पड़ा रहता था। कितनी ही बार परिधि ने इसे मना किया था, पर फिर भी ये नहीं मानता था। कबीर और परिधि के स्कूल ने स्पोर्ट्स डे ऑर्गेनाइज किया था, जहां दूसरे स्कूल के बच्चे भी आए हुए थे। कबीर ने स्कूल रेस में पार्टिसिपेट किया था। उसी रेस में राहुल ने भी अपने स्कूल से पार्टिसिपेट किया था। परिधि अपने स्कूल के बच्चों के साथ कबीर के लिए चीयर कर रही थी। उसी दौरान ग्राउंड पर खड़े राहुल की नजर उस पर पड़ी, पर तब तक रेस स्टार्ट हो गई। कबीर और राहुल में बराबरी की टक्कर थी। राहुल ने सबकी नजरों से बचकर जानबूझकर कबीर को हल्का सा साइड से पुश किया, जिससे उसके कदम लड़खड़ा गए। राहुल एक शैतानी मुस्कान देकर आगे निकल गया। कबीर को राहुल पर बहुत गुस्सा आया और उसने बिना वक्त गवाए खुद को संभाला और बहुत तेज स्पीड से फिनिश लाइन की तरफ बढ़ने लगा और मात्र 10 सेकंड के फासले से वो ये रेस जीत गया। राहुल उसे गुस्से से देखने लगा, जिसे देखकर कबीर ने उसे एक मुस्कान पास करी और वहां से चला गया। तभी राहुल का दोस्त रोहित उसके पास आया।
यार राहुल, तू हार कैसे गया? बल्कि मैंने देखा था कि तूने उस लड़के को हल्का सा धक्का भी दिया था। गुस्सा तो मुझे भी बहुत आ रहा है, पर इस वक्त मैं कुछ कर नहीं सकता।
राहुल रोहित से बात कर ही रहा था कि तभी उसकी नजर भीड़ में खड़ी परिधि पर दोबारा से पड़ी।
रेस का छोड़, वो देख क्या माल खड़ा है। हाँ यार, सही कह रहा है। इवेंट खत्म होने के बाद इससे सेटिंग बनाऊंगा जाकर। हाँ हाँ बना लेना। वैसे भी बिजनेस टाइकून विनय रायचंद के बेटे से दोस्ती करने के लिए तो लोग तैयार ही खड़े रहते हैं।
रोहित की बात सुनकर राहुल ने खुद पर बहुत गर्व महसूस किया और दोनों स्पोर्ट्स डे इवेंट के खत्म होने का वेट करने लगे। सारे स्पोर्ट कंपटीशन खत्म होने के बाद सारे विनर्स को मेडल मिले। कबीर को भी मेडल पहनाया गया। मेडल लेकर ग्राउंड में वो वहां आया जहां परिधि खड़ी थी। कांग्रेचुलेशंस मिस्टर रेसिंग मास्टर, मैं बहुत खुश हूँ।
तुम्हारी वजह से ही तो जीत पाया हूं परिधि, वरना मैं तो पार्टिसिपेट करने के ही मूड में नहीं था।
अब मैं तो हूं ही ग्रेट।
नो डाउट.
दोनों हंसने लगे और कबीर ने परिधि को एक साइड हग दिया। I love you.
I love you too.
दूर खड़े राहुल और रोहित सब कुछ देख रहे थे।
भाई ये तो पहले से ही सेट है और देखकर लगता है कि बहुत प्यार भी करते हैं एक दूसरे को।
राहुल ने रोहित की बात का कोई जवाब नहीं दिया और गुस्से में वहां से चला गया। एक हफ्ता बीत गया, पर राहुल के दिमाग में अभी भी परिधि चढ़ी हुई थी। राहुल अपने कमरे में था, तभी उसके पास उसकी माँ अंबिका आई। राहुल चलो जल्दी से रेडी हो जाओ, हमें तुम्हारे पापा के साथ एक बिजनेस पार्टी में जाना है।
माँ आप लोग चले जाइए, मेरा मन नहीं है।
मन नहीं है? तुम्हारा तो पार्टीज में जाने का हमेशा मन रहता है, तो फिर आज ऐसा क्या हुआ? तबीयत ठीक नहीं है क्या?
ठीक है माँ, बस ऐसे ही मन नहीं कर रहा।
चलो अच्छा लगेगा, आशी भी जा रही है और वैसे भी हम चारों को एक साथ टाइम कहाँ ही मिलता है साथ रहने का। इन पार्टीज के बहाने ही कुछ टाइम एक साथ स्पेंड कर लेंगे। अंबिका के बार बार कहने पर राहुल को मानना पड़ा और वो लोग पार्टी के लिए निकल गए। पार्टी में परिधि भी अपने पापा विजय, सुषमा और अक्षत के साथ आई हुई थी। मिस्टर विजय शर्मा भी एक बिजनेसमैन थे। विजय और विनय रायचंद अक्सर ऐसी पार्टीज में मिलते रहते थे, इसलिए उनकी अच्छी जान पहचान थी। राहुल ने जैसे ही परिधि को देखा, उसका सारा मूड ठीक हो गया।
अच्छा ही हुआ कि मैं पार्टी में आ गया, वरना मेरे हाथ से इतना बड़ा मौका निकल जाता।
ये सोचकर राहुल परिधि के पास गया।
हाय,
आ, हाय।
पहचाना मुझे? मैं राहुल। पिछले हफ़्ते तुम्हारे स्कूल में स्पोर्ट्स डे इवेंट हुआ था, तो उसमें रेसिंग में रनर अप था मैं।
ओ अच्छा, ग्रेट। पर मैंने किसी भी कंपटीशन में पार्टिसिपेट नहीं किया था, तो फिर तुम मुझे कैसे जानते हो?
अब तुम पर किसी की भी नज़र पड़ेगी तो वो यूँ ही भूल थोड़ी पाएगा तुमको।
परिधि को राहुल की बात थोड़ी अजीब लगी। एक्सक्यूज मी।
अरे क्या हुआ? शायद मेरी बात तुम्हें बुरी लग गई। <laughs> मैं तो मज़ाक कर रहा था। आ, वो एक्चुअली रेसिंग कंपटीशन में जो जीता था ना, मैंने उसके साथ तुम्हें देखा था, इसीलिए याद हो तुम मुझे।
ये सुनकर परिधि थोड़ा नॉर्मल हुई। ओके।
वैसे तुम इस पार्टी में कैसे?
एक्चुअली मेरे फादर भी एक बिजनेसमैन है, तो अक्सर हमारा आना होता रहता है ऐसी पार्टीज में।
चलो ये सही है, अब तो अक्सर मिलना होता ही रहेगा।
परिधि ने फोर्स्ड स्माइल पास करी और वहां से जाने लगी।
अरे कहाँ जा रही हो? एटलीस्ट अपना नंबर तो देती जाओ। अब तो हम फ्रेंड्स हैं ना।
फ्रेंड्स, वो हम कब बने? हाँ, एक कैजुअल कॉन्वर्सेशन जरूर हुई है हमारे बीच, पर दोस्ती कब हुई? I am sorry, मैं तुम्हें अपना फोन नंबर नहीं दे सकती। ये कहकर परिधि वहां से चली गई। राहुल मन ही मन क्लिस करता रह गया। पार्टी में राहुल की नजरें सिर्फ परिधि पर थीं। परिधि अपने मम्मी पापा और भाई के पास आ गई, जो विनय रायचंद, अंबिका और छोटी सी आशी के साथ खड़े थे। परिधि नहीं जानती थी कि वो राहुल का परिवार है।
बेटा अंकल आंटी से नमस्ते करो।
नमस्ते अंकल, नमस्ते आंटी।
भाई साहब ये मेरी बेटी है परिधि। नमस्ते बेटा, नमस्ते नमस्ते।
राहुल ने जब परिधि को अपने पेरेंट्स के साथ खड़ा देखा तो वो भी जल्दी से वहां आ गया। विनय रायचंद ने राहुल का इंट्रोडक्शन विजय और सुषमा से कराया। राहुल ने इम्प्रेशन जमाने के लिए झट से पैर छू लिए और उनसे घुलने मिलने की कोशिश करने लगा। बेटा, ये है परिधि, मेरी बेटी।
हाँ आंटी, मैं इसे जानता हूँ। पिछले हफ़्ते स्पोर्ट्स इवेंट में हमारा स्कूल इसके स्कूल गया था।
ये तो बहुत अच्छी बात है फिर।
वैसे परिधि, इस वक्त बायो में तुम्हारे स्कूल में कौन सा चैप्टर चल रहा है? एक्चुअली हमारे यहाँ बायो के टीचर इतना खराब पढ़ाते हैं कि कुछ समझ नहीं आता और न ही प्रॉपर नोट्स देते हैं।
हाँ, वो अभी सेल साइकिल और सेल डिवीज़न चल रहा है।
वाह, वो तो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग पोर्शन होता है। काश मैं तुम्हारे नोट्स ले पाता।
राहुल ने उदास चेहरे से कहा, अरे तो इसमें क्या बड़ी बात है बेटा, तुम फ़ोन पर नोट्स मंगा लेना।
पर आंटी नंबर।
परिधि, बेटा राहुल को अपना फ़ोन नंबर दे दो। परिधि ने राहुल की तरफ़ देखा, जो अभी भी बेचारा सा मुँह बनाए खड़ा था। परिधि को मन ही मन उस पर बहुत गुस्सा आया, पर इस वक्त फ़ोन नंबर देने के अलावा उसके पास और कोई रास्ता नहीं था। उसने बेमन से राहुल को अपना फ़ोन नंबर दे दिया, जिसे पाकर मन ही मन राहुल ने अपनी जीत महसूस करी। कुछ ही देर में दोनों परिवार अपने अपने घर के लिए निकल गए। अब राहुल का रोज का हो गया था। वो स्कूल जाने से पहले और लौट कर आने के बाद परिधि को क्रिंजी से मैसेज किया करता था, जिससे परिधि इरिटेट होती रहती थी। स्कूल में परिधि ने ये बात ऋचा और कबीर को बताई। समझ नहीं आ रहा कि क्या करूँ, इस लड़के ने तो पागल कर रखा है, ब्लॉक भी नहीं मार सकती, क्योंकि हम दोनों के परिवार फैमिली फ्रेंड्स हैं, ऊपर से अक्सर पार्टीज़ वगैरह में मिलना होता है, तो बहुत ऑकवर्ड हो जाएगा। तू टेंशन मत ले, सब ठीक हो जाएगा। परिधि ने हाँ में सर हिलाया और कबीर की तरफ़ देखा जो हंस रहा था। मैं यहाँ इतनी परेशान हूँ और तुम हंस रहे हो।
तो उस बेवकूफ़ राहुल की बातों पर हंसू ना तो क्या करूँ? I would not be surprised कि अगर वो तुम्हें प्रपोज कर दे।
शट अप कबीर। ये कहकर परिधि वहाँ से चली गई। शाम को घर पहुँचने के बाद जब उसने अपना फ़ोन चेक किया तो वहाँ एक्चुअल में राहुल का प्रपोजल पड़ा हुआ था। परिधि ने अपना सर पकड़ लिया और फिर झुंझलाते हुए राहुल को फ़ोन मिलाया। ये तुमने मुझे अभी क्या मैसेज किया है?
बस अपने दिल की बात लिखी है।
सुनो राहुल, मुझे इन सब चीजों में कोई इंटरेस्ट नहीं है और ना ही तुम्हारे प्रपोजल में, इसलिए पहली और आखिरी बार कह रही हूँ कि दोबारा ऐसी हरकत मत करना। ये कहकर परिधि ने फ़ोन डिस्कनेक्ट कर दिया। परिधि की ना से राहुल का ईगो हर्ट हो गया और उसने मन में ठान लिया कि वो परिधि को अपने सामने झुका कर रहेगा। आखिर ऐसा क्या हुआ कि राहुल से इतना इरिटेटेड रहने वाली परिधि उसके साथ आ गई? कबीर और परिधि के अलग होने के पीछे क्या वजह थी? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए प्यार के बंधन टू, दिलों की कहानी का अगला भाग, सिर्फ़ अपने चैनल Love City पर। Thanks for watching.